Hi guys, welcome to our YouTube channel 24 hours up to date. आज हम बात करने वाले हैं Eicher Motor के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स के बारे में, जो कि बहुत ही शानदार लग चुके हैं। इसमें नेट प्रॉफिट में हमें सेवन परसेंट से ग्रोथ देखने को मिल रही है और रेवेन्यू में तो नाइनटीन परसेंट की ग्रोथ देखने को मिल रही है। जहाँ तक कि इसके डिटेल इन्फॉर्मेशन की बात की जाए तो Eicher Motor consolidated net profit for the quarter ended December rose 6.8% year on year. Year on basis year on year basis पे इसमें हमें क्वार्टरली देखा जाए तो 6.8% की ग्रोथ देखने को मिली है फॉर रुपीज़ 532.6 करोड़ रुपीज़ के साथ। The company's revenue rose, the company का रेवेन्यू भी इसके अंदर बढ़ोतरी में होते हुए देखने को मिला है 19.3% के साथ ईयर ऑन ईयर Basis इसमें at a price 2828.3 crore rupees के साथ। Analyst had expect the Royal Enfield maker a report a consolidated net profit 537.5 crore and consolidated revenue of rupees 2852.7 crore rupees का देखने को मिल रहा है। The company consolidated operating profit in the quarter rose 13.5% के साथ। सो, इसका जो कंसोलिडेटेड ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है वो क्वार्टरली Basis पे 13.5% से ग्रोथेबल देखने को मिल रहा है और on the year on year basis देखा जाए तो 672 करोड़ रुपीस से इसमें तेज़ी देखने को मिल रही है विथ मार्जिन्स कमिंग 23.7% की। एनालिसिस है expect the two wheeler maker to report an operating profits of rupees six thousand sorry six hundred seventy eight point nine crore की इसमें एनालिसिस इसमें एक्सपेक्ट कर रहे थे ऑपरेटिंग प्रॉफिट की। The company saw a sharp upstick, uptick in the cost of raw materials in the quarter as they rose 52% on the year on year to rupees 1672.97 crore. जो कंपनी का जो रॉ मटेरियल्स था उसके क्वार्टरली Basis पे भी इसमें हमें 52% की ग्रोथ देखने को मिली। साथ ही साथ Royal Enfield sold one lakh ninety nine thousand motorcycles in the quarter. So एक क्वार्टर के अंदर रॉयल फील्ड्स के one lakh ninety nine thousand motorcycles इसमें सेल्स होते हुए हमें देखने को मिल रहे हैं। Increase 5% compare with the year ago period. तो पिछले साल के मुकाबले इसमें 5% से हमें ग्रोथ देखने को मिल रही है। The third quarter has seen steady business growth and encouraging performance across the board. Consumer sentiment and demand have improved and this is reflected in the over volumes for the quarter. तो क्वार्टर के वो वॉल्यूम्स में भी इसमें हमें अच्छी खासी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। इन ये मैनेजिंग डायरेक्टर सिद्धार्थ लाल का कहना है। सो, आशा करती हूँ आपको एनालिसिस समझ में आ गई होगी। अगर कोई डाउट होगी तो आप नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आप कोई वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर देना। So thanks.